जय श्री राधाकृष्ण भगवान जी की जय, कार्तिक मास की जय, धनतेरस पर्व की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। कार्तिक मास त्योहारों का मास है। इस महीने में बड़े त्योहार होते हैं और धनतेरस का त्योहार भी इसी महीने में मनाया जाता है। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धनतेरस का त्योहार मनाया जाता है, अर्थात Deepawali से दो दिन पहले धनतेरस का त्योहार मनाया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि धनतेरस के त्योहार के दिन तेरह दीपक अपने घर में सायंकाल में कहां-कहां पर जलाने हैं। एक विशेष जो बड़ा दीपक होता है वो तो यमराज अर्थात यमदेव जी के लिए जलाया जाता है और जो बाकी तेरह दीपक होते हैं वो भी इस दिन अवश्य जलाने चाहिए। इतना करने से महालक्ष्मी माँ की उस घर पर अनंत कृपा होती है। धनतेरस के त्योहार के दिन जिस घर में एक दीपक यमराज के लिए और बाकी तेरह दीपक विभिन्न देवताओं के लिए जलाए जाते हैं, उस घर पर सदा भगवान की कृपा बनी रहती है। उस घर में महालक्ष्मी माँ का सदा के लिए वास होता है। उस घर में सभी देवी देवता सदा कृपा करते हैं। उस घर की सदा भगवान रक्षा करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम सब कुछ आपको बताएंगे। इस वीडियो को आप आरंभ से लेकर अंत तक पूरी तरह से ध्यान से देखें, एक एक बात को आप सुने, तभी आप उसके अनुसार अपने घर में ये सारा कुछ कर पाएंगे। तो सबसे पहली बात यह है कि इस वर्ष धनतेरस का त्योहार दो नवंबर दिन मंगलवार को है और जो पूजा का शुभ मुहूर्त है दो नवंबर मंगलवार शाम छह बजकर अठारह मिनट से लेकर रात्रि आठ बजकर ग्यारह मिनट का रहेगा। पूजा का शुभ मुहूर्त शाम छह बजकर अठारह मिनट से लेकर रात्रि आठ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। इस समय के बीच में पूजन किया जा सकता है। और इस विशेष दिन में महालक्ष्मी माता जी के साथ आयुर्वेद के जो देवता हैं धन्वंतरी जी, उनका पूजन किया जाता है। साथ में कुबेर देवता का पूजन भी किया जाता है और यमदेव का पूजन भी किया जाता है। प्राचीन काल से ही धनतेरस के त्योहार के दिन नए बर्तन खरीदने की परंपरा रही है और इस परंपरा को निभाते हुए सबको कोई ना कोई नया बर्तन इस दिन अवश्य खरीदना चाहिए। तो ये तो बात आ गई नई बर्तन खरीदने की। और जो दूसरी बात है विशेष रूप से जिसके बारे में हम आज की इस वीडियो को आपके लिए लेकर आए हैं, वो ये बात है कि इस दिन यमराज का पूजन किया जाता है। इस दिन जिस घर में यमराज का पूजन किया जाता है उस घर में कभी भी किसी की अकाल मृत्यु नहीं होती। इस दिन यमराज की प्रसन्नता के लिए जिस घर में सायंकाल में दीपक जलाया जाता है उस घर के सभी मनुष्यों पर सूर्य नंदन यमराज सदा प्रसन्न रहते हैं, इसलिए यमराज की प्रसन्नता के लिए इस दिन सायंकाल में दीपक जलाना चाहिए। और जो इसके अलावा तेरह दीपक हैं वो किस किस स्थान पर जलाने चाहिए, वो सारी बातें हम यहाँ पर आपको बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि जो यमराज के लिए सायंकाल में दीपक जलाया जाता है वो सबसे अंत में जलाना चाहिए। जो बाकी तेरह दीपक हैं वो तो पहले जलाए जाते हैं। जो यमराज के लिए दीपक है वो तभी जलाना चाहिए जब घर के सभी सदस्य घर पर आ जाएं और आप रात्रि में भोजन कर लें। उसके पश्चात आप यमराज के लिए दीपक जलाएं। उसमें यह विधान है कि आटे का बड़ा दीपक बनाकर उसमें सरसों का तेल डालें। यमराज के लिए जलाए जाने वाले इस दीपक में चार बत्तियां जलाई जाती हैं। चार बत्तियों वाला ये दीपक होना चाहिए। अगर आटे का दीपक आप ना बना सकें तो मिट्टी के बड़े दीपक को भी इस कार्य में प्रयोग किया जा सकता है। और इस दीपक को धनतेरस के त्योहार के दिन रात्रि के समय घर से बाहर निकलकर दाएं दिशा में जला दीजिए। इसको चाहे आप किसी कूड़े के ढेर के पास जला दीजिए या थोड़ा आगे आसपास जला दीजिए, लेकिन ये दीपक घर के बाहर जलाया जाता है और दाहिने हाथ में जाकर आप इस दीपक को जला दीजिए। साक्षात यमराज जी ने कहा हुआ है कि अकाल मृत्यु से बचने का ये विशेष उपाय है कि धनतेरस के त्योहार के दिन पूजन और दीपदान को विधि पूर्वक करना चाहिए। ऐसा करने से अकाल मृत्यु से छुटकारा मिलता है। इसके बारे में एक छोटी सी कथा हम आपको यहाँ पर सुनाने जा रहे हैं। उस कथा के पश्चात हम आपको बताएंगे कि इस दिन जो तेरह दीपक जलाए जाते हैं वो किन किन के लिए जलाए जाते हैं, किस किस स्थान पर उन्हें जलाया जाता है। तो सबसे पहले वो कथा जो कि इस प्रकार है। एक बार की बात है, यमराज ने अपने दूतों से प्रश्न किया, क्या प्राणियों के प्राण हरते समय तुम्हें किसी पर दया भी आती है? यमदूत संकोच में पड़कर कहने लगे हैं, नहीं महाराज, हम तो आपकी आज्ञा का पालन करने वाले हैं, हमें दया भाव से क्या प्रयोजन हो सकता है? यमराज ने फिर अपना प्रश्न दोहराया कि संकोच मत करो, यदि कभी कहीं तुम्हारे दिल में दया आई है तो निडर होकर वह सारी बात कह डालो। तब यमदूतों ने कहा है कि सचमुच एक घटना ऐसी घटी है कि जब हमारा हृदय भी कांप उठा था, हमारे मन में भी ये बात आई थी कि हम ऐसा अनुचित कार्य क्यों करते हैं। यमदूतों ने कहा है कि एक बार की बात है, एक राजकुमार के प्राण लेते समय हमें बड़ा दुख हुआ था। राजकुमार की शादी को अभी चार ही दिन हुए थे। उस घर में खुशियां मनाई जा रही थी, सारे नगर में सब लोग प्रसन्न थे।
राजकुमार की मृत्यु जब हुई उस समय राजमहल में हाहाकार मच गया। नववधु सहित राजमहल के सभी सदस्य वहां पर रोने चिल्लाने लगे हैं। उस समय हमारी आंखों में भी आंसू भर आए, हम अपने आप को धिक्कारने लगे। इतनी बात सुनकर यमराज ने द्रवित होकर कहा है कि क्या किया जाए, विधि के विधान की मर्यादा हेतु हमें ऐसा अप्रिय कार्य करना पड़ा। तब यमदूतों के पूछने पर यमराज ने अकाल मृत्यु से बचने का उपाय बताते हुए कहा है कि धनतेरस के पूजन और दीपदान को विधि पूर्वक करने से अकाल मृत्यु से छुटकारा मिल सकता है। धनतेरस के त्योहार के दिन जो मेरी प्रसन्नता के लिए सायंकाल में दीपक जलाएंगे, उस घर में किसी की कभी अकाल मृत्यु नहीं होगी। उस घर पर सदैव मैं प्रसन्नता की दृष्टि रखूंगा। तो इस प्रकार यमराज ने स्वयं अपने श्रीमुख से कहा था कि धनतेरस के त्योहार के दिन उनकी प्रसन्नता के लिए सायंकाल में दीपक अवश्य जलाना चाहिए। तो हमने आपको बता दिया है कि दीपक कैसा होना चाहिए, किस तरह से जलाना चाहिए। तो ये तो अकाल मृत्यु से बचने का उपाय हो गया। तो सबसे पहली बात यह है कि इस दिन महालक्ष्मी माता जी का पूजन किया जाता है, साथ में भगवान के अवतार धन्वंतरी जी का पूजन किया जाता है। धनतेरस के त्योहार के दिन ही भगवान धन्वंतरी का अवतार हुआ था और इसके साथ ही कुबेर जी का पूजन भी किया जाता है, साथ में यमराज जी का पूजन भी किया जाता है। तो अब हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं कि तेरह दीपक किन के लिए जलाए जाते हैं, कहाँ कहाँ पर जलाए जाते हैं। सबसे पहली बात यह है कि जो आपने ये तेरह दीपक जलाने हैं वो धरती पर सीधा नहीं रखने। दीपक के नीचे आप चावल को पीले रंग में रंग लें, उन चावलों को आप रखें, उसके ऊपर दीपक रखें, या फिर आप नीचे फूल रखकर उसके ऊपर दीपक रख सकते हैं। और हर दीपक में आपने एक रुपए का सिक्का या पांच रुपए का सिक्का अवश्य रखना है। तो सबसे पहला जो दीपक है वो सबसे पहले गणेश जी महाराज जी के लिए जलाया जाना चाहिए। गणपति जी महाराज सबसे पहले पूजनीय देव हैं और उनसे प्रार्थना करनी चाहिए कि हे गणपति जी महाराज, आज धनतेरस के त्योहार के दिन मैं सबसे पहला दीपक आपके लिए जला रहा हूं, आप मुझ पर कृपा कीजिए, मुझे सद्बुद्धि दीजिए। गणेश जी महाराज जी के लिए दीपक आप जला दीजिए और उस दीपक में एक छोटी इलायची डाल दीजिए और साथ में एक रुपए का सिक्का या पांच रुपए का सिक्का भी आप रख दीजिए। दीपक को सीधा भूमि पर नहीं रखना चाहिए। चावलों के ऊपर पीला रंग करके आप उस पर दीपक रखें या नीचे फूल इत्यादि रखकर उस पर दीपक रखा जा सकता है। घर में गणपति जी महाराज जी के चित्र के सामने आप ये दीपक जलाएं। अगर घर में गणेश जी महाराज जी का चित्र ना हो तो उनकी भावना करते हुए आप अपने घर के मंदिर में ये दीपक रख दीजिए। ये दीपक शुद्ध घी का होना चाहिए, अर्थात देसी घी का होना चाहिए। और जो दूसरा दीपक है वो महालक्ष्मी माता जी की प्रसन्नता के लिए जलाया जाता है। ये दीपक भी शुद्ध घी का होना चाहिए। दीपक को जलाते समय लक्ष्मी माँ जी से प्रार्थना करनी चाहिए कि हे माँ, आपकी कृपा सदा हम सब पर बनी रहे, हमारे घर में सदा सुख संपत्ति का वास हो, कभी भी हमारे घर में धन की कमी ना हो। इसके पश्चात तीसरा दीपक भगवान धन्वंतरी जी के लिए जलाया जाता है। श्री हरि विष्णु भगवान जी के अवतार हैं भगवान धन्वंतरी, जिनका इस दिन जन्म हुआ था, अवतार हुआ था। इनके लिए तीसरा दीपक जलाया जाता है। ये ध्यान में रखें कि जो भी आपने तेरह दीपक जलाने हैं, सब में एक रुपए का सिक्का या पांच रुपए का सिक्का आप अवश्य रखें। चौथा दीपक कुबेर जी के लिए जलाया जाता है। ये धन के देवता हैं और ये रावण, कुंभकर्ण और विभीषण के सौतेले भाई हैं। चौथा दीपक इन्हीं के लिए जलाया जाता है। इनकी कृपा से जीवन में हमें धन संपत्ति मिलती है। इनके लिए दीपक जलाते समय प्रार्थना करनी चाहिए कि हे प्रभु, आपकी कृपा से जीवन में धन मिलता है, आप सदा हमारे घर पर कृपा करते रहना, कभी भी धन की कमी हमारे जीवन में ना आए और हमारा मन भगवान के चरण कमलों में लगा रहे, ये हमें आशीर्वाद दीजिए। इसके पश्चात पांचवा दीपक तुलसी माता जी के लिए जलाया जाता है। तुलसी माँ सदा ही अपने भक्तों पर कृपा करती हैं और श्री हरि विष्णु भगवान जी को तुलसी माता अत्यंत प्यारी हैं, इसलिए तुलसी माता जी के लिए पांचवा दीपक जलाया जाता है। तुलसी माता के समीप इस दीपक को जलाना चाहिए। और जो छठा दीपक है वो जल के देवता वरुण देव जी के लिए जलाया जाता है। घर में जहां आपका पानी का स्रोत हो, जहां से जल आता हो, वो कुआं भी हो सकता है, वो पानी की टंकी भी हो सकती है, वहां पर आप ये दीपक जलाएं। और जो इसके पश्चात सातवां दीपक है वो गौ माता के लिए जलाया जाता है। घर में अगर आपके गौ माता है तो वहां पर आप दीपक जला दीजिए या आप गौशाला में जाकर दीपक जला सकते हैं। अगर आपके घर में गाय भी नहीं है, आप गौशाला भी नहीं जा सकते, तो आप अपने घर के मंदिर में गौ माता जी को प्रणाम करके मन में भावना करके कि हे गौ माता, आपकी प्रसन्नता के लिए ये मैं दीपक आपके लिए जला रहा हूँ, वहां पर आप अपने घर के मंदिर में गौ माता के लिए दीपक जला दीजिए। इसके पश्चात जो आठवां दीपक है वो घर के मध्य स्थान अर्थात ब्रह्म स्थान के लिए जलाया जाता है। प्राचीन समय में घर के आंगन में मध्य स्थान पर आमतौर पर हर घर में तुलसी जी का पौधा लगा होता था, तो मध्य स्थान को ही ब्रह्म स्थान कहा जाता है, तो वहां पर एक दीपक जलाना चाहिए। इसके पश्चात जो नौवां दीपक है वो घर की छत पर, जिसको कि आकाश दीपदान भी कहते हैं, घर की छत पर नौवां दीपक जलाया जाता है। इसके पश्चात जो दसवां दीपक है वो अपने पितरों के नाम पर जलाना चाहिए। पितरों की कृपा से ही हमें जीवन मिला है, हमारे पूर्वजों की हमारे ऊपर कृपा है कि हमें उनके वंश में जन्म मिला है। तो जो दसवां दीपक है वो पितरों की प्रसन्नता के लिए जलाया जाता है। और कुछ लोग तो पितरों की प्रसन्नता के लिए धनतेरस के त्योहार के दिन से भैया दूज के त्योहार के दिन तक पितरों की प्रसन्नता के लिए दीपक जलाते हैं। तो ये आपके अपने मन की भावना है, आपकी जो परंपरा है उसी हिसाब से आप कीजिए, लेकिन धनतेरस के त्योहार के दिन पितरों के लिए दीपक अवश्य जलाया जाता है। इसके पश्चात जो ग्यारहवां दीपक है वो गंगा माँ जी के लिए जलाया जाता है। गंगा माँ सदा सब पर कृपा करती हैं और हमारे हिंदू धर्म में मनुष्य की मृत्यु जब होती है तो उसकी अस्थियां गंगा जी के जल में प्रवाहित की जाती हैं। तो गंगा माँ तो सदा मनुष्य पर कृपा करती हैं, इसलिए ग्यारहवां दीपक गंगा मैया जी के लिए जलाया जाता है। और बारहवां दीपक पीपल देव जी के लिए जलाया जाता है। पीपल के रूप में स्वयं ही भगवान श्री कृष्ण जी हैं, इस भावना से पीपल के पास दीपक जलाया जाता है। घर के पास के मंदिर में अगर पीपल का वृक्ष हो या घर के पास कहीं भी पीपल का वृक्ष हो, वहां पर जाकर आप दीपक जला दीजिए। आप अगर वहां पर नहीं जा सकते तो अपने घर में पीपल की भावना करके तुलसी जी के पौधे के पास आप दीपक जला सकते हैं या घर के मंदिर में आप पीपल देव की भावना करके दीपक जला सकते हैं। और जो तेरहवां विशेष दीपक है उसको आप सबसे पहले अपने घर के मंदिर में जलाएं। घर के मंदिर में जहां पर आप प्रतिदिन पूजा पाठ आराधना करते हैं, सब कार्य करते हैं, सब धर्म के कार्य करते हैं, उस स्थान पर आप तेरहवां दीपक जलाएं। उसके पश्चात उस दीपक को आप अपने घर के प्रत्येक कमरे में, बाथरूम में, किचन में, कहीं भी आपके घर में जो स्थान हो, कोई भी स्थान हो, वहां पर आप उस दीपक को एक बार लेकर जाएं और वहां पर वापस आकर घर के मंदिर में आप उस दीपक को रख दीजिए। तो ये तेरह दीपक आपने धनतेरस के त्योहार के दिन जलाने हैं। जो बड़ा दीपक है, चार बत्ती वाला दीपक है, वो यमराज की प्रसन्नता के लिए सबसे अंत में घर के बाहर दाहिनी ओर जाकर आपने जलाना है। वो दीपक बाहर ही रहना चाहिए। अगले दिन उस दीपक को आप घर के आसपास कहीं भी कूड़े में जाकर फेंक सकते हैं। वो दीपक घर में वापस नहीं लेकर आना। कुछ लोगों में यह परंपरा है कि कुल 26 दीपक जलाए जाते हैं, 13 दीपक घर के बाहर जलाए जाते हैं और 13 दीपक घर के अंदर जलाए जाते हैं। तो जैसे आपके घर में परंपरा हो, जैसे आपकी कुल की परंपरा हो, उसी हिसाब से आप दीपक जला लीजिए। तो जो इन तेरह दीपकों में एक एक रुपए का सिक्का या पांच रुपए का सिक्का कुछ भी आपने रखा है, अगले दिन आप सब सिक्कों को इकट्ठा करके उसे किसी गरीब व्यक्ति को दे दीजिए, किसी मांगने वाले को दे दीजिए।
या भगवान के मंदिर में जाकर वहां पर उसको आप चढ़ा दीजिए। तो ये सारे धर्म कार्य आप धनतेरस के त्योहार के दिन करिए, फिर आप देखेंगे कि कैसे भगवान की कृपा होती है। त्योहार का अर्थ केवल खाना पीना या नाचना कूदना और मस्ती करना ही नहीं है। त्योहार का वास्तविक अर्थ तो यही होता है कि इस दिन हम सभी धर्म कार्य अच्छे तरीके से करें ताकि भगवान की हमारे ऊपर, हमारे घर के ऊपर सदा कृपा बनी रहे। तो धनतेरस के त्योहार के दिन आप ये सभी धर्म कार्य कीजिए, आपके ऊपर भगवान की अनंत कृपा बनी रहेगी, आपके घर में सदा महालक्ष्मी माँ का निवास बना रहेगा, आप सदा सुखी रहेंगे। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कार्तिक मास महात्म्य की कथाएं तथा अन्य कथाएं हमारे चैनल पर अवश्य सुनिए। इस कथा के विषय में कोई आपका प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो भगवान श्री राधा कृष्ण जी की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की जय, कार्तिक मास महात्म्य की जय, धनतेरस त्योहार की जय। जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।